प्रिय मित्रों, हमने पिछले भाग दो में, पार्ट टू में देखा था लीडरशिप के बारे में। ये पार्ट थ्री है। लीडरशिप के अगुवेपन के बारे में पार्ट वन, पार्ट टू और ये तीसरा पार्ट है। और इसको भी आप ज़रूर सुनिए कि लीडरशिप या अगुवापन का एक सेवकाई के रूप में क्या मतलब है। आइए हम देखें कि जो लीडर है, जो अगुवा है, वो क्या है? सेवक है। हमने पार्ट पार्ट टू में इसके बारे में बहुत कुछ कहा। अब हम उस सेवक की जो आ, आ, बातें हैं, जो सेवक नौकर जो करता है, दास जो करता है, किस प्रकार से उसका संबंध अपने मास्टर के साथ, अपने बॉस के साथ होता है, उसको देख करके, कंपेयर करके हम अपने जीवन को जो अगुवे के रूप में हम करते हैं उसको हम देखेंगे। पहली बात हम देखते हैं कि जो आ, सेवक होता है, नौकर होता है, आ, वो क्या है? हम्बल होता है, बहुत आ, दीन होता है, नम्र होता है, है? और आ, मैं आपके लिए कुछ पदों को आपके सामने रखूँगा। मत्ती रचित सुसमाचार उसका दस अध्याय चौबीस पद, चेले का गुरु के और दास का स्वामी के बराबर होना ही बहुत है। जब उन्होंने घर के स्वामी को शैतान कहा तो उसके घर वालों को क्यों न कहेंगे। यहाँ पर आ, स्वामी आ, चेले और गुरु की बात चल रही है। फिर दूसरा तिमोथी उसका दूसरा अध्याय पच्चीसवां पद, दूसरा तिमोथी उसका दूसरा अध्याय और पच्चीसवां पद लिखा हुआ है कि वि, और विरोधियों को नम्रता से समझाएँ, क्या जाने परमेश्वर उन्हें मन फिराव का मौका दे कि वे भी सत्य को पहचाने। हम देखते हैं नम्रता बहुत बहुत जरूरी है, जैसा एक सेवा करता। आपने देखा होगा, अगर आपके घर में नौकर है या कोई काम करता आपकी दुकान में या आपके अंडर में है, वो कैसे बात करता है? हाँ जी बोलिए क्या बात है, ऐसे बोलता है? नहीं, हेलो सर, हाँ जी साहब जी, हाँ जी, अच्छा जी प्रिंसिपल जी, बड़े अदब के साथ वो झुक करके, थोड़ा सा झुक करके एक नम्रता का व्यवहार दिखाता है। आशा है कि अंदर भी वैसे ही हो, बाहर से तो हम बहुत कुछ दिखा सकते हैं, लेकिन आशा है कि अंदर से भी वो करता है, वो हम्बल होता है।
नम्र होता है। आप जो काम बोलते हैं वो उसको एकदम दौड़ के करता है। ये एक सेवक की, एक नौकर की निशानी है। और वही सेवक और नौकर कौ-, कौन है? लीडर है। लीडर इज अ सर्वेंट, सेवक है। हम्बल, नम्रता की ओर दर्शाता है। आ, आपने देखा होगा, आ, परमेश्वर के वचन में लिखा है कि प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेलों के पांव धोए। आजकल कोई ऐसा होता? आजकल आप अच्छी तरह से जानते हैं कि, आ, चेला गुरु के, अपने बाबा के पांव धोता है। लेकिन प्रभु यीशु मसीह ने उल्टा किया। उन्होंने कहा अगर मैं लीडर हूं तो मुझे नम्र बनना है और मुझे अपने चेलों के पांव धोने हैं। जी हाँ, और पांव धोने से ये दिखाता है कि मैं मन, मन में नम्र हूं। एक लीडर की यही क्वालिफिकेशन है मेरे दोस्तों, नम्रता, नम्रता, हलीमता जिसे हम कह सकते हैं। हमारे व्यवहार में, हमारी बातचीत में, हमारे शब्दों में, हमारी टोन में, बोलने का जो तरीका है, नम्रता आए। और प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा अपने चेलों से? जैसा मैंने तुम्हारे साथ किया है तुम भी वैसे ही दूसरों के साथ करो, क्योंकि मैंने तुम्हारे लिए क्या छोड़ा है? नमूना छोड़ा है। आइए और देखें लीडर के बारे में, सेवक के बारे में कि वो क्या और क्या होता है। सेवक क्या करता है? सेवक एक डिलिजेंट होता है। डिलिजेंट मतलब जो भी काम अगर आप उसको देंगे बड़े विश्वास योग्यता के साथ वो उसको पूरा करता है। आ, और जो भी काम आप देंगे अपने नौकर को, सेवक को, वो जितना हो सकता है, मैं नहीं बोल रहा हूँ कि परफेक्ट करेगा, लेकिन जितना वो अपने, आ, अपने शक्ति से कर सकता है। मैं चाहूँगा आप मत्ती रचित सुसमाचार उसका 24 अध्याय, मत्ती उसका 24 45 से सैतालीस पढ़ूंगा। 24 अध्याय 45 से 47 पद क्या लिखा हुआ है? सो वह विश्वास योग्य और बुद्धिमान दास कौन है जिसे स्वामी ने अपने नौकर चाकरों पर सरदार ठहराया कि समय पर उन्हें भोजन दे। धन्य है वह दास जिसे उसका स्वामी आकर ऐसा ही करते पाए। मैं तुमसे सच कहता हूं, वह उसे अपनी सारी संपत्ति पर सरदार ठहराएगा। धन्य है वो दास जो विश्वास योग्य है, डिलिजेंट है, जो अपने स्वामी के, बॉस के आने तक काम करता रहता है। जब तक वो काम खत्म न हो जाए वो करता रहता है। मेरे दोस्तों, हम यही देखते हैं परमेश्वर के वचन में कि आ, हम उस काम को पूरा करें और अच्छी तरह से करें, है ना।
सभोपदेशक उसके नौ और दस पद में लिखा हुआ है, जो काम तुझे दिया गया है उसको पूरे तन मन के साथ करो, पूरे तन मन के साथ, जो भी काम आपको दिया जाता है। कभी कभी क्या होता है कि अरे साहब क्या टाइम हो रहा, अरे जाने का टाइम बस एक मिनट बाकी, और जैसे ही पाँच बज गया फट से उठ गया, चले गए। अरे साहब अगर ऐसा वो सेवक होगा, दास होगा, तो ज़्यादा दिन वहाँ नहीं टिकेगा। जब तक कि उसका काम पूरा ख़त्म ना हो वो उठना नहीं चाहिए उस दिन का जो काम है। मेरे दोस्तों, अगुआ एग्जैक्टली लीडर वही करता है, क्योंकि लीडर क्या है? सर्वेंट है, प्रभु का दास है, मनुष्यों का दास है, और इसलिए उसको विश्वास योग्य होने की अत्यंत आवश्यकता है। फिर हम आगे देखें और क्या लिखा परमेश्वर के वचन में, जो सर्वेंट होता है हम्म, वो हमेशा बिजी रहता है सर्विंग अदर पीपल, दूसरों की सहायता, दूसरों के काम करने में हमेशा बिजी रहता है। हैं? लूका रचित सुसमाचार उसका सत्रह अध्याय, लूका उसका सत्रह अध्याय और उसका सात से आठ पद क्या लिखा हुआ है, मैं आपके लिए पढ़ूँगा। पर तुम में से ऐसा कौन है जिसका दास हल जोतता या, या भेड़ें चराता हो, और जब वह खेत से आए तो उसे कहे तुरंत आकर भोजन करने बैठ, और यह ना कहे कि मेरा खाना तैयार कर, और जब तक मैं खाऊं पीऊं तब तक कमर बाँध कर मेरी सेवा कर, इसके बाद तू भी खाना खा पी ले। बिजी रहता है, चाहे कुछ हो जाए वो अपने काम में क्या रहता है, बिजी रहता है। He is busy serving other people. हमारे चर्च में एक अगुवे को हमेशा तैयार रहना है, कोई भी काम हो, चाहे वो आ, आ, साफ करने का काम हो, चाहे वो चेयर लगाने का काम हो, प्रीचिंग का काम तो है ही है ही, वो तो समझ लीजिए एक तरह से पक्का है, लेकिन दूसरे और काम भी है, वो करने की ज़रूरत है। मुझे याद है कि एक रेवरेंड आइकोर्स थे जो ओएम के बड़े भारी दास थे। उनको एक बड़े कार्यक्रम में स्पीकर के रूप में बुलाया गया था, और जब थोड़ा टाइम था तो उन्होंने कहीं जा कर के कुछ काम करना शुरू किया और जब टाइम हुआ प्रोग्राम शुरू होने का तो वो देखने लगे कि अरे हमारा स्पीकर कहाँ है? सब ढूँढने लगे, अभी अभी तो यहीं था आधे घंटे पहले, भाई कहाँ गया? सब ढूँढने लगे और जब उन्होंने हर एक कमरे को देखा तो पता पड़ा वो अपने रुमाल से कुर्सियों को साफ कर रहे थे। अरे ब्रदर आप यहाँ पर हैं? हाँ, तो उन्होंने जवाब दिया कि मैं थोड़ा टाइम था तो मैंने कहा ये चेयर गंदी पड़ी हुई है, जरा मैं इसको साफ कर दूँ। क्या बात है, ये है साहब लीडरशिप की क्वालिटी, ये है सेव, सेवा करना, busy serving the Lord, serving people. यही तो बात होती है ना, परमेश्वर इसी से खुश होता है। अच्छा, जो अगुवा है वो दूसरों को सिखा भी, सिखाना भी चाहिए उसको, उसके पास सिखाने की ऐसी आर्ट होना चाहिए। दूसरा तिमोथी उसका दूसरा अध्याय चौबीस पद, दूसरा तिमोथी उसका दूसरा अध्याय और चौबीस पद क्या लिखा हुआ है? और प्रभु के दास को, सुनिए साहब, प्रभु के दास को झगड़ालू नहीं होना चाहिए और सबके साथ कोमल और शिक्षा में निपुण और सहनशील हो। हम लीडरशिप की बात कर रहे हैं ना, सेवकाई की बात कर रहे हैं ना, सेवक की बात कर रहे हैं ना, नौकर की बात कर रहे हैं, सर्वेंट की बात कर रहे हैं, क्योंकि leader is a servant. So वो झगड़ालू नहीं होना चाहिए। अरे झगड़ालू जब अगर है तो भैया वो अगुवा क्यों बना? ये उसकी जगह नहीं है, फिर वो गलत जगह में आ गया है। प्रभु के दास को लिखा हुआ है, प्रभु के दास को झगड़ालू नहीं होना है और ना, और सबके साथ क्या है? कोमलता। आ, कोमलता, उसके शब्द मीठे, लोग सुनने के लिए आतुर हो जाए उसके शब्दों को। और शिक्षा में देने में क्या है? निपुण और सहनशील। सहनशील। आपने देखा होगा कि अगर नौकर हमारे, अगर नौकर है कोई, उसको कुछ भी बोलो, गलत काम किया तो बेचारा सुनता रहता है वो। आ, शायद अंदर से वो कुड़कुड़ा रहा हो, अलग बात है, लेकिन वो सुनता रहता है, जवाब नहीं देता है, क्योंकि उसे पता है कि अगर जवाब देना शुरू कर दिया उसने तो उसकी नौकरी गई। तो वो सहता रहता है, सहता रहता है। परमेश्वर के सेवक को जो लीडरशिप के पोजीशन में है, जेंटल, पेशेंट, यही तो बात है ना मेरे दोस्तों, should be able to teach other, patient, सहनशीलता, ये बहुत बहुत जरूरी है। <coughs> फिर उसके बाद हम देखते हैं जो सर्वेंट होता है, जो नौकर होता, दास जो होता है, वो उसमें सहनशीलता की भावना भरी रहती है। मैं आपके लिए पढ़ूँगा। अभी जो मैंने आपके सामने तो पढ़ा ही था सहनशीलता, लेकिन और एक पद में पढ़ूँगा। दूसरा तिमोथी चार अध्याय दूसरा पद, दूसरा तिमोथी चार अध्याय और दूसरा पद क्या लिखा हुआ है कि तू वचन को प्रचार कर, समय और असमय तैयार है, सब प्रकार की सहनशीलता। यह है साहब, परमेश्वर के दास, परमेश्वर का अगुवा, लीडर, सब प्रकार की सहनशीलता और शिक्षा के साथ उल्हाना दे और डांट और समझा। समय आता है डांटने का भी, प्यार से, प्यार से, है ना? क्योंकि क्यों? क्योंकि ऐसा समय आएगा कि लोग खरा उपदेश नहीं सह सकेंगे और कानों की खुजली के कारण अपनी अभिलाषाओं के अनुसार अपने लिए बहुत तेरे उपदेश बटोर लेंगे। सो मेरे दोस्तों, कि जो लीडर है, जो अगुवा है, और जैसे कि वो सर्वेंट है, हमेशा वचन को प्रचार करने में समय असमय में तैयार रहे और सहनशील बना रहे। फिर उसके बाद ओबीडियंट, सर्वेंट क्या करता है? ओबे करता है। जो इंस्ट्रक्शन उसको दिए जाते हैं उसको वो क्या करता है? आज्ञा का पालन करता। वो नहीं, अगर स्वामी बोलता अरे भाई सुनो राहुल तुम जा करके जरा वो सामान ले आओ, तो अगर राहुल को अगर अच्छा नहीं लगा, नहीं नहीं मैं नहीं जाता, क्या वो ऐसा बोलेगा? नहीं, बिल्कुल नहीं बोलेगा। बोलेगा हाँ साहब अभी अभी जा रहा हूँ, हाँ जी अभी जा रहा हूँ। ओबीडियंस, मानना, परमेश्वर के वचन को मानना। आ, यहाँ पर इसी प्रकार से लिखा हुआ है, परमेश्वर के वचन में बहुत आ, साफ रीति से लिखा हुआ है, इफिसियों छह पाँच से छह, इफिसियों उसका छठवां अध्याय पाँच और छह पद मैं आपके लिए पढ़ूँगा। क्या लिखा हुआ है? हे दासों, हे दासों, वही अगुवे के लिए बोल रहा है। दास कौन है? सर्वेंट। और सर्वेंट कौन है? Leader. Leader is a servant, है ना? सो हे दासों, जो लोग शरीर के अनुसार तुम्हारे स्वामी हैं, अपने मन की सिधाई से डरते और कांपते हुए जैसे मसीह की वैसी ही उनकी भी आज्ञा मानो। साफ लिखा हुआ है यहाँ। और मनुष्यों को प्रसन्न करने वालों की समान दिखाने के लिए सेवा ना करो, पर मसीह के दासों के नाई मन से परमेश्वर की इच्छा पर चलो।
और उस सेवा को मनुष्यों की नहीं परंतु प्रभु की जानकर सुइच्छा से करो, क्योंकि तुम जानते हो कि जो कोई जैसा अच्छा काम करेगा, चाहे वो दास हो या स्वतंत्र, प्रभु से वैसा ही पाएगा। सो मेरे दोस्तों, मेरे मित्रों, यहाँ पर लिखा हुआ है कि हम जो अगुए हैं, जो सर्वेंट हैं, अपने मन की सिधाई से, आत्मिकता की सिधाई से डरते और कांपते हुए, ऐसे डरते और कांपते का मतलब है वो डरना और कांपना वो दूसरे वाला नहीं, डरावना वाली बात नहीं, मतलब आदर के साथ परमेश्वर को भय, परमेश्वर का भय मानते हुए, उसको आदर देते हुए, जैसा जो काम हमारे स्वामी, हमारे लीडर, हमारे प्रधान देते हैं, हमें करना है, तभी हम लीडर बन सकते हैं उसी के समान। और जो भी काम हम करें दिखाने के लिए नहीं, लेकिन परमेश्वर को प्रसन्न करने के लिए। फिर उसके बाद जो सर्वेंट होता है वो डेडिकेटेड होता है, अपने काम में क्या होता है, समर्पित होता है। लिखा हुआ है आम, दूसरा सामुएल पंद्रह इक्कीस, दूसरा शामुएल और उसका पंद्रह अध्याय इक्कीस पद। देखिए क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है, इत्तै ने राजा को उत्तर देकर कहा, यहोवा के जीवन की शपथ और मेरे प्रभु राजा के जीवन की शपथ, जिस किसी स्थान में मेरा प्रभु राजा रहेगा, चाहे मरने के लिए हो चाहे जीवित रहने के लिए, उसी स्थान में तेरा दास भी रहेगा। अरे साहब, ये है सेवकाई। ये सेवक बोला कि मैं मरने तक के लिए अपने दास, अपने स्वामी के लिए तैयार हूं। ये असली लीडर है, ये है असली लीडर जो डेडिकेटेड है पूरी रीति से अपने काम में, अपने सेवकाई में। और फिर उसके साथ साथ जो नौकर होता है, जो अगुवा होता है, वो वॉचफुल भी होता है, देखता रहता है कि कहीं कुछ उल्टी सीधी बात तो नहीं हो रही है। कोई अगर अनजान व्यक्ति घर के अंदर आ रहा है गेट से, तो एकदम से बताता है, स्वामी स्वामी कोई आ रहा है व्यक्ति, मैं नहीं जानता उसको, कौन है जरा देखिए। वॉचफुल। हमें भी अपने आप को आ, देखना है कि हम क्या कर रहे हैं। मैं चाहता हूं, मैं पढ़ूंगा लूका रचित सुसमाचार उसका बारहवां अध्याय, लूका रचित सुसमाचार उसका बारहवां अध्याय और पैंतीस से छत्तीस पद। सुनिए, तुम्हारी कमर बंधी रहे और तुम्हारे दिए जलते रहे और तुम उस मनुष्यों के समान बनो जो अपने स्वामी की बाट देख रहे हो कि वह ब्याह से कब लौटेगा, कि जब वह आकर द्वार खटखटाए तुरंत उसके लिए खोल दे। वॉचफुल, तैयार रहें, एकदम तैयार रहें। हाँ? नकारात्मक चीजों के आने के लिए तैयार रहें कि उसको निकालें, और जो सकारात्मक चीजें हैं उसके लिए हम करने के लिए तैयार बने रहे। वॉचफुल, फेथफुल, बिल्कुल विश्वास योग्य बने रहें। एक और बात है कि जो दास होता है वो अपने मास्टर को आ, उसके पीछे बात नहीं करता है, मतलब टॉक बैक नहीं करता, जवाब कड़े रूप से नहीं देता है। तीतुस की पत्री उसका दूसरा अध्याय, तीतुस की पत्री उसका दूसरा अध्याय और नौ पद क्या लिखा हुआ है? दासों को समझा, क्या समझा? कि वे अपने अपने स्वामी के अधीन रहें। मेरे दोस्तों, हम जो लीडर हैं हम परमेश्वर के अधीन रहें, लोगों के अधीन रहें और सब बातों में उन्हें प्रसन्न रखें और उलटकर जवाब न दें। ये है सर्वेंट क्या करता है? जवाब नहीं देता, उल-, उल्टा सुनता है। चोरी चलाकी ना करे, पर सब प्रकार से बुरे पूरे विश्वासी निकले कि वे सब बातों में हमारे उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के उपदेश को क्या दे? शोभा दे सके। और फिर परमेश्वर का दास जो है वो आत्मा से परिपूर्ण रहता है, स्पिरिट फिल्ड। जो सेवक होता है वो स्पिरिट फिल्ड होता है, आत्मा से परिपूर्ण। प्रेरितों के काम और उसका दूसरा अध्याय, प्रेरितों के काम उसका दूसरा अध्याय और उसका 16 से 18 पद क्या लिखा हुआ है? परंतु यह बात है जो योएल भविष्यवक्ता के द्वारा कही गई। यहाँ पर पतरस पूरे पवित्र आत्मा के द्वारा भर करके आ, वो लोगों को बता रहा है कि परमेश्वर कहता है कि अंत के दिनों में ऐसा होगा कि मैं अपनी आत्मा सब मनुष्यों पर उंडेलूंगा और तुम्हारे बेटे और तुम्हारी बेटियाँ भविष्यवाणी करेंगी और तुम्हारे जवान दर्शन देखेंगे और तुम्हारे पुरनिये स्वप्न देखेंगे। वरन मैं अपने दासों और अपनी दासियों पर भी उन दिनों में अपनी आत्मा उंडेलूंगा और वे भविष्यवाणी करेंगे। जो परमेश्वर का सेवक है, परमेश्वर का दास है, जो लीडरशिप के पोजीशन में है, वो पवित्र आत्मा के चलाए के अनुसार चलता है। इफिसियों पाँच अठारह में क्या लिखा हुआ है? दाखरस से मतवाले मत बनो, परंतु क्यों इसे लुचपन होता, परंतु पवित्र आत्मा से परिपूर्ण होते जाओ, नियंत्रित होते जाओ। मेरे दोस्तों, ये है सचमुच में एक अगुवे की कहानी, एक सेवक की कहानी की कैसा होता है। हम वो वाले लीडर नहीं है जो दुनिया पसंद करती है, हम वो वाले लीडर बनना है जिसको परमेश्वर पसंद करता है। और वही बात आज मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। पहला सामुएल उसका 16 और 17 में क्या लिखा हुआ, पहले भी हमने पढ़ा था आपके, लेकिन फिर से मैं पढ़ूँगा। पहला सामुएल उसका सोलहवां अध्याय और सात पद में क्या लिखा हुआ है? परंतु यहोवा ने शामिल से कहा, न तो उसके रूप पर दृष्टि कर और न उसके डील की ऊंचाई पर, क्योंकि मैंने उसको अयोग्य जाना है, क्योंकि यहोवा का देखना मनुष्य का सा नहीं है। मनुष्य तो बाहरी रूप से देखता है, परंतु यहोवा की दृष्टि कहाँ लगी रहती है? मन में लगी रहती है। सो मेरे दोस्तों, हम जो अगुवे हैं, हम जो परमेश्वर के, परमेश्वर ने हमें अगुवे के रूप में ठहराया, हम दास हैं, हम दूसरों की सेवा करें, दूसरों को इंस्ट्रक्शन न दें, लेकिन हम करके दिखाएँ, नमूना बन के दिखाएँ, अपने जीवन को, आ, अपने जीवन में ग्लोरीफाई नहीं लाएँ कि मैं हूँ, मैं हूँ, महिमा अपनी ना करें, लेकिन प्रभु परमेश्वर की महिमा करें, अपने जीवन को क्रूसीफाई करें। पवित्रता एक इशू होता है हमारे मसीह जीवन में, अगुवेपन में। हमारे आ, आ, उस पवित्रता को हम देखें, हुँ? अपने टाइम को सही रूप से इस्तेमाल करें, वेस्ट ना करें, परमेश्वर का पैसा वेस्ट ना करें, सही रूप से करें। अपने जो अधिकार परमेश्वर ने दिया उसका दुरुपयोग ना करें। ये दुनिया के लोग करते हैं, दुनिया के लीडर करते हैं, आपको और मुझको नहीं करना है। हमें एक नमूना बनना है, पैसों में विश्वास योग्य, टाइम के इस्तेमाल में विश्वास योग्य है ना, और अपने आप को घमंडी ना समझें। और हम देखें कि हम दूसरों को, हमारा जो मेन ध्येय हो वो दूसरों को हम प्रभु के पास लाने में सहायता करें, क्योंकि हम अल्टीमेटली क्या है, लोगों की सेवा करते हुए अल्टीमेटली हम परमेश्वर की सेवा कर रहे हैं। मेरे दोस्तों, leader is a servant. Leader जो है वो एक सेवक है, एक दास है। हमें उसी के रूप में आगे बढ़ना है, जैसा प्रभु यीशु मसीह हमारे लिए दास बना। फिलिप्पियों के दूसरा अध्याय में यही बात पढ़ते हैं। ऑलराइट, यहाँ पर लिखा हुआ है फिलिप्पियों उसका दूसरा अध्याय अंत में, जैसा प्रभु यीशु मसीह का स्वभाव था वैसा ही तुम्हारा भी स्वभाव हो, जिसने परमेश्वर के स्वरूप में होकर भी परमेश्वर के तुल्य होने को अपने वश में रखने की वस्तु न समझा, वरन अपने आप को ऐसा शून्य कर दिया और दास का रूप धारण किया और मनुष्य की समानता में हो गया और मनुष्य के रूप में प्रकट होकर अपने आप को दीन किया, यहाँ तक कि आज्ञाकारी रहा कि मृत्यु, हाँ क्रूस की मृत्यु भी सह ली। इस कारण परमेश्वर ने उसको अति महान किया और उसको वह नाम दिया जो सब नामों में श्रेष्ठ है। प्रभु यीशु मसीह हमारा नमूना है, वो हमारा लीडर है। उसी प्रकार से आपको और मुझको प्रभु यीशु मसीह का अनुसरण करते हुए अपने आप को घमंड से अलग करके, नम्र हो करके, जो अधिकार, जो लीडरशिप प्रभु ने हमें दिया है उसको पवित्र आत्मा में होकर के पूरा करें। परमेश्वर हमारी इसमें अगुवाई करे। आमीन।